जी मिकांदा की दही वाली सबजी तो चलिए स्टार्ट करते हैं पर हमने चार से पास टामाटर को अच्छे से वाश कर लिया है यहां पर जी मिकांदा जो है वो पहले से फ्राई हो गया था और मैंने उसमें कुछ यह पत्ता भी डाल दिया है थोड़ा सा दो चार पीस ऑईल पर बशलेगे और जिए ज यह शक्ताएं जब जब प्रहएं चाइम राएमे पृप φुबहरम और जब उसमें बडाय काथ उसमें है कास्तूरी मेथि आपिश बड़नाकर उसमें और शून मीथियो प्रगशाम भी यह भी कर सकते हैं चाही आपके टीर शार यारा है कि यहा बेस्ट पना लिया है तो जब मिर्ची अच्य सिर्शवम इच्छ ना रिक जाया कोया तो पेस्टinge को ड़ाया है कड़ाई में अच्य से मिक्स करना है तो लिए जी कुर्ची जब टमाटर 50 % परिक तुट आ उसके बाद हमें अएक करना है इसमें मसाले तो सबसे पहले हमें तो यहाँ पर हमने देड़ चमज टर्मरीक पॉर्डर डाला है और रेड चिली पॉर्डर आधार चमज डाला है अच्छे से मिक्स करना है फ्लेम को रखना है मीडियम आप इसे बीच बीच में मिलाते रहेगा तो यह जो हमारा मसाला है वो अच्छे से भुना चुका है देख सकते हैं आप सब तरब सोयल छूटने लग गया इसमें अब हमें इसमें डालना है यह चिमिक अंदे के पीस को और अच्छे से मिक्स करना है फ्लेम को कर लेना है मीडियम फ्लेम आपका मीडियम में ही रहेगा जिससे कि मसाले है पूरे पीस में अच्छे से लपेता जाए अब एक तरब हमने दही को अच्छे से मिक्स कर लिया है दही है काफी खटड़ा वाला फलेम को रख लेना है हाई तो जो यह सबजी है वो अच्छे से पकना शुरू हो चुका है तो अब बारी है दही एट करने की तो यहाँ पर हम डाले है दही दही काफी खटता था इसलिए मैंने यहाँ पर देड़ गिलास पानी भी एट किया है आप अपने ही साब से रख लीजिएगा दही अच्छे से मिक्स करते रहना है ध्यार रखे फ्लेम को हाई रखना है यहाँ पर हमने पानी एट किया है लास्ट वर मैं और पानी एट करियो बट वो वीडियो में नहीं आ पाया है और 4-5-600 बालाने देना है आप इसे रोटी में खाए, राइस में खाए, किसी में भी खाए, काफी यम्मी सी सबजी है, चाटिसगर की काफी फेमर सबजी है, जी मिकान्दा की सबजी, वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब, मिलते हैं राइस में तबतक की लिगा की लिए बाइस